भारत देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने एक रास्ट एक कर के लिए लगातार प्रियास किया है 2017 में निर्णे लिया गया था कि पूरे देश के बाजारों को एक सुतर में बांधने के लिए लगातार जो कर प्रक्रिया है उसमें शिथिलता लाकर एक सुतर में बानने की बात की गई थी उससे किसानों को भी फाइदा होगा और जो व्यापारी हैं उनको भी सीधे ग्राउंड जीरो तक फाइदा होगा लेकिन 2017 के बाद 2019 और 2021 दो 2021 में भी व्यापारियों की मांगती के कर है उसमें कुछ शिथिलता लाई जाए और जो पोने 2% के असपास जो कर है उसको 50% किया जाए इस वक्त हमारे साथ में जाववाजी लेके कर्टन अशिशेशन के जो प्रभारी हैं वही उपस्तित हैं उन्हें कलेक्टर मेडम से मिलके मानी मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चुहान को एक ग्यापन के माध्यम हरताल करने की बात कही है क्या कुछ ज़्यादा जानकारी उन कर प्रणाली से मध्यप्रदेश, गुजरात, राजस्थान, तीनों राज्यों में अगर समान कर प्रणाली रेती है तो किसी भी राज्य का व्यापार प्रभावित नहीं होगा वर्तमान इस्तिती में जो हमारे मध्यप्रदेश के अंदर एक रुपया सत्तर पेसा मंडी होता है तो 0% एसे इस्तिती में मध्यप्रदेश का जितना भी कपास है जो सीमावर्ती राज्य लगे वे गुजरात तो गुजरात में चला जाता है बिना बिल से और महराष्ट के अंदर खेतिया, पानसे मल, यह जो निमाड एरिया है उधर का पूरा कपास उधर चला जात तो 50 पेसा परती सेकड़े की दर से मंडी सुल्क लिया जाए तो जिससे यहां का भी व्यापार जिन्दा होगा और यहां से जो कपास बाहर जा रहा है उसका तो बिल्कुल 50 पेसे भी सुल्क नहीं मिलता है तो वो तो डाइरेक्ट मंडी का लोग से मध्यपरदेश सरकार का 50 पेसा कर देंगे तो सारा व्यापार यहीं पर होगा तो जितना राजस्व अभी प्राप्त हो रहा है उससे राजस्व भी ज्यादा रहेगा और यहां के जो उद्द्योगे वो भी जिन्दे रहेंगे तो हम सभी व्यापारियों का जिनर्स का काटान एश्योशेशन के प्रदान मंत्री की जो मंसा है उसको भी ध्यान में रखे और मध्य प्रदेश में 0.50 मंडी शुल्क किया जाए 0.50 मंडी शुल्क किया जाए ऐसा कहना है वरिष्ट जटे नशुशेशन के पदादीकारी उनका यह कहना है साथी पूरू में भी आप यहां पहुचे थे कुछ मांगे लेकर पूरू में सायद हो सकता है कि उन्होंने कुछ टेक्स कम किया था वो क्या था पूरी बात दर्शेश को बताए पूरू में जब हमने बात रखी दी के मंडी सुलक कम किया जाए तो उन्होंने एक रियायद दी थी और जो एक रुपया पचास पेसा सुलक था उसको पचास पेसे घटा कर एक रुपया कर दिया था वो मार्च बावीस लगभग मुझे जहां तक ख्याल है बावीस मार्च के दिन वापस उसकी अवधी एक वर्ष की पूर्ण हुई वट एक समापत होगा और वापस से एक रुपया शत्तर पेसा चालू कर दिया गया तो यह हर वर्ष जो एक साल की अवधी के लिए अगर कुछ कम करते हैं वापस वावधी पूर्ण होती है फिर वापस कंटीनू करते तो व्यापारी जगत के अंदर सभी व्यापारी परेशान है कि जो आदेश भी लागू किया जाए उसमें कोई तारिक न डाली जाए उसको इस्था ही रखा जाए ताकि व्यापारी हर वर्स मंडी सुलक को लेकर बार-बार मुख्यमंत्री जी के पास जाना ग्यापन देना यह सब चीजे नहों और व्यापार पर अपना फोकस रखेंगे तो प्रदेश का उत्थान होगा लेकिन आवक नहीं होने से जो व्यापारी भी परेशान रहता और उसके उपर टेक्स जैसी चीजे जो लाद दी जाती है उससे वापारी कहीं ने कहीं परेशान है इस वक्त तो एक और व्यापारी हमारा साथ उपस्तित है क्या विसे समस्या लेकर आए हैं हमारी जो मंडिटेक्स की समस्या है पिछले लंबे समय से लगाता और मांग करते रहें चूंकि मद्यब्रदेश के आसपास महारा लगता है गुज्रा लगता है जहां सभी जगा कॉटन पर मंडी टेक्स लगबग है नहीं या है तो बहुत मिनिमम है और उसके कारण हम कंपेटिशन में खड़े नहीं हो पा रहे हैं तो निश्चीत रूप से यदि शासन इस और ध्यान ने देगा तो यह जो फेक्ट रूप से बंद हो जाएगी शाषन को इस और ध्यान देना चाहिए और साथी साथ में जो रोजगार के जुड़ी वी चीज है कर्टे नेश्व बन्वित करती है यहां कर डिटी एज का पास है जो लॉंग स्टेंड रहता है यह विलेशों में भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है और साथी साथ में वैपारियों की मांग है कि जो कर्म है वो वियायत दी जाए कि मंत्री कितनी इनकी सुनते हैं तो आने बाला वक्ती त साथ SMS NEWS के लिए निलेश भान पूरिया जाब हुआ